आज हम बनाएंगे kheer और वो भी हेल्दी इंग्रेडिएंट्स के साथ। तो फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है एक पैन और उसके अंदर मैंने छोटी कटोरी भर के घी ले लिया है और एक कटोरी भर के मैंने लिए है सेवैयाँ और एक कटोरी भर के मैंने लिया है makhana. तो makhana और seviyan दोनों ही हेल्दी हैं। तो सबसे पहले उसको हम थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। हमें इसको लो फ्लेम पे सौटे करना है, अगर फ्लेम हाई होगी तो seviyan जल सकती हैं। और अब उसके अंदर डालेंगे हम ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट्स में मैंने सबसे पहले लिया है आलमंड, क्योंकि आलमंड को सीखने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है काजू और पिस्ता के कंपैरिजन में। और अब मैंने थोड़े से काजू लिए हैं और थोड़ा सा पिस्ता, और उसको भी हम अच्छे से सौटे कर लेंगे। 3 से 4 मिनट लगेंगे इसको सीखने में। तो इसको भी हम एकदम लो फ्लेम पे सेक लेंगे। तो अब ये सब अच्छे से सीख चुका है। तो इसके अंदर मैं डालूंगी दूध। यहाँ पे मैंने 500 ग्राम जितना दूध लिया है। अगर आपको ज़्यादा लिक्विड पसंद है तो आप ज़्यादा भी दूध ऐड कर सकते हो। और अब गैस की फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ा लेना है। इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पे हम पकाएंगे। अब मैंने ऐड किया है केसर, और केसर से कलर भी बहुत अच्छा आता है और उसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। तो केसर डालने के बाद उसको 3 से 4 उबाल आने तक हम पकाएंगे। अब हमारी kheer ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। तो इसके अंदर हम ऐड करेंगे शुगर। शुगर आप अपने हिसाब से डाल सकते हो, आपको कितना मीठा पसंद है उसके अकॉर्डिंग आपको लेना है। और अब शुगर मेल्ट हो तब तक उसको हम पकाएंगे। इसके अंदर आप इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हो, लेकिन मुझे ऐसे ही पसंद है तो मैंने इसके अंदर ऐड नहीं किया है। तो देखिए 10 मिनट में हमारी हेल्दी kheer बनके रेडी है। टेस्ट में भी बहुत अच्छी है और हेल्दी भी है। तो अब इसको हम सर्विंग बोल में सर्व कर लेंगे। अब इसको ऊपर से हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स के साथ गार्निश कर लेंगे। हमारी ये टेस्टी और हेल्दी kheer रेडी है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड चैनल पर नए तो सब्सक्राइब। Okay bye.